नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन के बारे में, जो कि भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन स्वतंत्रता सेनानी एवं भारत के तीसरे राष्ट्रपति तथा प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन का जन्म 8 फरवरी अठारह सौ सत्तानवे को हैदराबाद में हुआ था। इनके पिता का नाम फिदा हुसैन खान था। इनका जन्म एक संपन्न पठान परिवार में हुआ था और जन्म के कुछ ही वर्ष बाद इनका परिवार हैदराबाद छोड़ उत्तर प्रदेश रहने चला गया था। जब वह केवल 10 वर्ष के थे तो उनके पिता चल बसे और 14 वर्ष की उम्र में उनकी मां का निधन हो गया था। दोस्तों, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन की प्रारंभिक शिक्षा इस्लामिया हाई स्कूल इटावा में हुई थी। आगे की पढ़ाई के लिए वे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में गए थे। उन्होंने जर्मनी विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में पीएचडी की डिग्री प्राप्त की थी। वे एक व्यवहारिक और आशावादी व्यक्तित्व के इंसान थे। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन के बारे में बात करें तो उन्होंने शिक्षा सुधार के क्षेत्र में अपनी सक्रिय भूमिका निभाई थी। वे भारत में आधुनिक शिक्षा के सबसे बड़े समर्थकों में से एक थे। उन्होंने अपने नेतृत्व में राष्ट्रीय मुस्लिम विश्वविद्यालय को स्थापित किया था। दोस्तों, उनके द्वारा स्थापित राष्ट्रीय मुस्लिम विश्वविद्यालय आजकल जामिया मिलिया इस्लामिया के नाम से एक केंद्रीय विश्वविद्यालय के रूप में नई दिल्ली में मौजूद है, जहां से हजारों छात्र प्रत्येक वर्ष अनेकों विषयों में शिक्षा ग्रहण करते हैं। दोस्तों, उन्नीस सौ सत्तावन में डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन बिहार राज्य के गवर्नर नियुक्त हुए थे। 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ को वह देश के तीसरे राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुए। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति हैं, जो कि मैं पहले ही आपको बता चुका हूं। इसके पूर्व उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक वे देश के उपराष्ट्रपति भी रहे थे। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। शिक्षा और राजनीति के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए उन्नीस सौ तिरसठ में डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन को भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन का देहांत 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। वे भारत के पहले राष्ट्रपति हैं जिनकी मृत्यु अपने ऑफिस में ही हुई थी। वे एक महान शिक्षाविद होने के साथ साथ नेतृत्व क्षमता में भी बेजोड़ इंसान थे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।